नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बेहतरीन फार्मा शेयर के बारे में, जो कि सबसे सस्ता शेयर मिल रहा है और सबसे बेहतरीन फार्मा शेयर है। दोस्तों बहुत ही गजब का रिटर्न दिया है इस फार्मा स्टॉक्स ने। तो चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे इस फार्मा स्टॉक्स के बारे में। दोस्तों ये है हमारा एलेम्बिक लिमिटेड, काफ़ी बेहतरीन शेयर है। अगर हम ईयर टिल डेट में देखते हैं तो भी काफ़ी बेहतरीन दिया है। अगर आप वन ईयर में रिटर्न देखेंगे तो भी काफ़ी बेहतरीन है, लेकिन लॉन्ग टर्म में थोड़ी सी दिक्कत है क्योंकि फार्मा स्टॉक पिछले कई सालों से अंडर परफॉर्म था। तो दोस्तों ईयर टिल डेट में भी रिटर्न देखेंगे तो काफ़ी बेहतरीन है। देखिए ईयर टिल डेट में आपको रिटर्न दिखाते हैं तो दो सौ पैंसठ परसेंट का रिटर्न है ईयर टिल डेट में। तो दोस्तों काफ़ी बेहतरीन शेयर है। वन ईयर में भी देखिएगा काफ़ी पॉजिटिव रिटर्न दिया है। फाइव ईयर्स में देखिएगा तो दोस्तों फाइव ईयर्स में भी बेहतरीन रिटर्न है। मैक्सिमम ईयर में देखिएगा तो भी देख सकते हैं काफ़ी पॉजिटिव रिटर्न दिया है, लेकिन काफ़ी समय से ये स्टॉक्स अंडर परफॉर्म था। यहाँ देख सकते हैं यहाँ से लेकर के आपको दो हज़ार चौदह से लेकर के दो हज़ार बीस के स्टार्टिंग तक ये स्टॉक काफ़ी अंडर परफॉर्म था, लेकिन मार्च के बाद जो इसमें तेजी आई है फार्मा सेक्टर में तो ये आपको तीन गुना रिटर्न दे चुका है, थ्री टाइम्स आपको रिटर्न दे चुका है। तो यहाँ पर देखते हैं fifty two week low twenty four rupees है और फिफ्टी टू वीक हाई देखते हैं वन हंड्रेड ट्वेंटी टू रुपीज़ है। तो काफ़ी बेहतरीन शेयर है और लॉन्ग टर्म के लिए आप चाहते हैं तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं with stop loss. Stop loss जरूर लगाएं क्योंकि अगर तेजी बनी रही तो आपके स्टॉप लॉस को ये स्टॉक हिट नहीं करेगा, लेकिन अगर इसमें करेक्शन आता है, चाहे प्राइस वाइज आए चाहे टाइम वाइज आए, तो निश्चित है कि आपके स्टॉप लॉस को हिट कर सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते लीजिए कंपनी के सबसे पहले फंडामेंटल्स पे चलते हैं। तो कंपनी का फंडामेंटल्स कैसा है, तो दो हज़ार आठ सौ करोड़ मार्केट कैप है, दो हज़ार आठ सौ करोड़। और यहाँ पर देख लीजिए कंपनी डिविडेंड भी देती है और इसका जो अर्निंग पर शेयर है थ्री रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसा। तो earning per share share price के हिसाब से काफ़ी बेहतरीन है। फेस वैल्यू दो है। कॉर्पोरेट सेक्शन पर चलते हैं कि कंपनी कब कब डिविडेंड पे करती है, हर साल पे करती है, तो हर साल कंपनी डिविडेंड पे कर रही है। यहाँ पर आप देखते हैं कंपनी bonus भी रेगुलर रूप से दिया है। देखते हैं दो हज़ार छह, दो हज़ार दो हज़ार चार में भी दिया है, दो हज़ार तेरह में भी दिया है। स्टॉक स्प्लिट की बात करें दो हज़ार छह में स्टॉक स्प्लिट हुआ है, तो काफ़ी बेहतरीन है। मतलब कंपनी आपको रेगुलर इंटरवल पर bonus और स्टॉक स्प्लिट भी करती है, तो काफ़ी बेहतरीन है, जिससे आपका नंबर ऑफ शेयर्स काफ़ी मल्टीप्लाई होंगे। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, प्रमोटर्स का होल्डिंग काफ़ी पॉजिटिव साइन देता है। देख सकते हैं मार्च उन्नीस में मात्र sixty four point five seven percent था, जो कि डायरेक्ट फाइव परसेंट से बढ़ गया। देखते हैं सिक्सटी नाइन परसेंट, तो sixty nine point five seven percent हो गया। फाइव परसेंट से शेयर होल्डिंग पैटर्न प्रमोटर्स का बढ़ा है, जो कि एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है कि आप इस कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर बात करें इसके फाइनेंशियल का, तो कंपनी का सेल्स काफ़ी इंक्रीज हुआ है, कंपनी का प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ है। कैसे, तो आप एनुअल बेसिस पे चलें, एनुअल बेसिस पे देखते हैं कंपनी का सेल्स जो है एक सौ चौंतीस करोड़ से बढ़ करके यहाँ पर मार्च में देख लीजिए एक सौ तेईस करोड़ हो चुका था।
आ, तो यहाँ पर सेल्स जो है कंपनी का कांस्टेंट ही है, कंपनी के सेल्स में कुछ खास बढ़ोतरी नहीं हुए, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट देखिएगा काफ़ी जंप हुआ है, चौबीस करोड़ से तिरानवे करोड़ हो चुका है। देखते चौबीस करोड़ से तिरानवे करोड़ हो चुका है। कंपनी का जो प्रॉफिट है काफ़ी जंप हुआ है, लेकिन कंपनी के सेल्स में कुछ खास बढ़ोतरी नहीं हुई है। अब बात करते हैं कंपनी के बैलेंस शीट का। तो कंपनी का बैलेंस शीट कैसा है तो इस बारे में हम चलते हैं नीचे। तो कंपनी का पास रिजर्व देखिएगा चार सौ इकतीस करोड़ है, जो कि लगातार इंक्रीज हुआ है। तो कंपनी का रिजर्व और सरप्लस लगातार इंक्रीज हुआ है। सबसे बेहतरीन बात है कंपनी का जो डेट है देख सकते हैं जीरो है। कंपनी का डेट क्या है, जीरो है। और टोटल डेट देखिएगा मात्र पाँच दशमलव आठ सात फाइव पॉइंट एट सेवन करोड़ का मात्र डेट है, तो काफ़ी कम है। तो कंपनी के पास जो बैलेंस शीट है काफ़ी सॉलिड है। अब हम चलेंगे इसके चार्ट पर और इसमें चार्ट पे बताएंगे आपको क्या लेवल्स और टारगेट होनी चाहिए और क्या आपका स्टॉप लॉस होनी चाहिए अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं, मतलब पोजीशन बनाते हैं लॉन्ग टर्म के लिए या एक मीडियम टर्म के लिए। तो दोस्तों यहाँ डेली चार्ट पर हम देखते हैं। तो सबसे पहले डेली चार्ट पर देखिए अभी ये ना तो बुलिश है ना तो बेरिश है, क्योंकि इसका आर एस आई देखते हैं सिक्सटी से नीचे है। अगर ये सिक्सटी को यहाँ क्रॉस करता है तो आप इसे बुलिश ट्रेंड में मान सकते हैं। लेकिन अगर हम प्राइस वाइज देखें तो जो स्टॉक्स है हमारा वो बुलिश है। यहाँ से आप देखिए सपोर्ट इसका प्राइस ट्रेंड है, तो कब आपको जो है ये स्टॉक्स बुलिश दिखाई देगा। तो यहाँ पर हम प्राइस ट्रेंड खींचते हैं तो देख सकते हैं इसका जो ट्रेंड लाइन है कंपनी अपने ट्रेंड लाइन से ऊपर चल रहा है और यहाँ पर एक नया सपोर्ट बनाया। यहाँ पर इसका जो ये ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर है और यहाँ पर एक नया सपोर्ट क्रिएट किया और यहाँ से ये देखते हैं बुलिश मतलब कैंडल बना रहा है। अगर यहाँ से दूसरा बुलिश कैंडल बनाता है तो आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं और इन्वेस्ट करके जस्ट ये जो कैंडल बनाया है इसका जस्ट जो नीचे का लो है आप यहाँ पर जहाँ पर ये सपोर्ट लिया ये आप स्टॉप लॉस ले सकते हैं, या इस ये जो हमारा सपोर्ट बना है इसके जस्ट नीचे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो आप hundred rupees hundred two rupees आपका स्टॉप लॉस होगा अगर आप यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं। मात्र टेन रुपीज़ का स्टॉप लॉस होगा आपका और ऊपर जो टारगेट होगा काफ़ी बड़ा होगा। अगर ये अपना ऑल टाइम हाई जो है वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ उससे ऊपर निकलता है तो एक बहुत बड़ा मोमेंटम आपको ये स्टॉक दे सकता है। तो रिस्क और रिवार्ड रेशियो काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ से अगर ऊपर निकलता है वन ट्वेंटी रुपीज़ से तो काफ़ी बड़ा मोमेंटम आपको दे सकता है। तो जैसे जैसे ये ऊपर जाएगा तो आप स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाएंगे ऊपर। जैसे यहाँ से ब्रेकआउट देता है तो आप स्टॉप लॉस को यहाँ से वन हंड्रेड ट्वेंटी पर ले आएंगे ताकि अगर कभी करेक्शन आता है तो आपको लॉस नहीं हो। तो दोस्तों जो डेली चार्ट है उस पर स्टॉक्स अभी ना तो बुलिश है ना तो बेरिश है, क्योंकि इसका आर एस आई देख सकते हैं वो साइडवेज दिखा रहा है कि अभी जो स्टॉक है वो साइडवेज है। तो जैसे ये सिक्सटी को क्रॉस करता है तो स्टॉक बुलिश दिखाएगा। क्यों? क्योंकि हम इसके वीकली चार्ट और मंथली चार्ट पर कंफर्म करेंगे। तो चलिए हम वीकली चार्ट पर चलते हैं। तो देखिए वीकली चार्ट पर आर एस आई जो है एबव सिक्सटी है, मतलब जिसको आप ओवर बाउट कहते हैं। तो स्टॉक्स क्या है, ओवर बाउट है। लेकिन यहाँ पर हम मानते हैं कि आर एस आई जब सिक्सटी से ऊपर हो तो स्टॉक्स बुलिश होता है, जिसे हम डेली चार्ट पर कंफर्म करते हैं और यहाँ से प्राइस ट्रेंड भी देखिएगा तो स्टॉक यहाँ पर लगभग सपोर्ट लेने के बाद फिर से ये प्राइस जो है अप ट्रेंड, मतलब कैंडल जो है बुलिश कैंडल बना रहा है, तो लगातार दूसरा कैंडल बुलिश बनाता है तो स्टॉक फिर से क्या हो गया, बुलिश हो गया और अपने ऑल टाइम हाई को यहाँ ब्रेक करता है, तो ये बहुत बड़ा आपको मोमेंटम दे सकता है। तो दोस्तों काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है, आप इसमें ज़रूर इन्वेस्ट करें। तो मंथली चार्ट पर चलते हैं, तो मतलब जो कंफर्मेशन है हमारा स्टॉक बुलिश है या नहीं, तो मंथली चार्ट पर हम उसे कंफर्म करते हैं पूरी तरह से। तो मंथली चार्ट पर देख लीजिए, ये आर एस आई का जो स्लोप है, स्लोप काफ़ी मतलब ज़्यादा है, आर एस आई का स्लोप काफ़ी ज़्यादा है, मतलब स्टॉक पूरी तरह से यहाँ पर बुलिश है। तो स्टॉक पूरी तरह से बुलिश है, मतलब अप ट्रेंड में है स्टॉक्स। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि स्टॉक्स लगातार अप ट्रेंड में है, तो यहाँ पर आप चाहे तो इन्वेस्ट कर सकते हैं और स्टॉप लॉस आप डेली चार्ट पर लगाएंगे। जो ये सपोर्ट बनाया है लास्ट सपोर्ट, उस सपोर्ट के नीचे जस्ट आप अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे और काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है और स्टॉक्स काफ़ी बुलिश है, पूरा फार्मा सेक्टर ही बुलिश है और ये एक सस्ता स्टॉक्स, एक छोटा सा स्टॉक आपको मिल रहा है जो कि काफ़ी बड़ा मोमेंटम आपको दे सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखते हैं यहाँ जो लो बनाया था वहाँ से ये three times four times momentum दे चुका है। तो अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस के साथ इन्वेस्ट करें। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को दबा लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।